तो दोस्तों, मैंने कहीं सुना था कि मंजिलें भी उनका इंतज़ार करती हैं जो चलना शुरू करते हैं। तो कोई भी काम में अगर आप चाहते हैं कि आप सफल हों तो पहले वो काम करना तो स्टार्ट कीजिए, क्योंकि बैठे बैठे कुछ नहीं होता है। यही मैं सारे एस्पिरेंट और तैयारी करने वाले स्टूडेंट के लिए भी कहना चाहूँगा। इस पर बहुत बड़ा मोटिवेशन हो सकता है, बट अभी कुछ नहीं है, अभी हम सिर्फ अपना पढ़ाई करेंगे। आप मेरे दो लाइनों से ही मतलब निकाल सकते हैं अपने अपने अनुसार। और तो आज हम जानते हैं कुछ नए टॉपिक कुछ अच्छे तरीके से, और आज हम पढ़ेंगे उत्तराखंड की खनिज संपदा के बारे में। तो दोस्तों शुरू करते हैं। उत्तराखंड सरकार ने 4 अप्रैल 2001 को राज्य खनन नीति 2001 की घोषणा की थी, जिसके तहत वन क्षेत्र की खदानों में खनन का कार्य उत्तरांचल वन विकास निगम करेगा और राजस्व क्षेत्रों में खनन का कार्य गढ़वाल मंडल विकास निगम एवं कुमाऊं मंडल विकास निगम द्वारा किया जाएगा। अब हम जानते हैं उत्तराखंड में खनिज क्षेत्रों के बारे में। चूना पत्थर का प्रयोग सीमेंट उद्योगों में होता है। देहरादून के कालसी के आसपास मंदराम एवं बारकोट क्षेत्र में उत्तम किस्म के चूना पत्थर के भंडार मिलते हैं। मसूरी में क्रीम रंग की सख्त चूना पत्थर भंडार मिलते हैं। अल्मोड़ा के दानापानी व चौखुटिया क्षेत्र से चूना भंडार मिलते हैं। चूना पत्थर एवं अवसादी चट्टान होती हैं जो मुख्यतः कैल्शियम कार्बोनेट होता है। इसके रूपांतरण से संगमरमर बनता है। मैग्नेसाइट चमोली, बा, बागेश्वर, पिथौरागढ़ एवं अल्मोड़ा आदि जिलों में पाया जाता है। अल्मोड़ा के जिरोली क्षेत्र एवं पिथौरागढ़ के चंडाक क्षेत्र में मैग्नेसाइट के भंडार पाए जाते हैं। संगमरमर मुख्य रूप से देहरादून एवं टिहरी जिले में पाया जाता है। डोलोमाइट खनिज देहरादून, पिथौरागढ़, टिहरी, डीपीटी इसकी शॉर्ट फॉर्म है, जिलों में पाया जाता है। अल्मोड़ा राज्य का एकमात्र जनपद जहां चांदी धातु मिलती है। टिहरी गढ़वाल में यूरेनियम खनिज के संकेत मिलते हैं। राज्य में सोना शारदा नदी, रामगंगा, अलकनंदा एवं पिंडर नदी के बालू में कुछ मात्रा में मिलता है। मकानों की छतों एवं आंगन आदि के प्राचीन काल में पटाल का प्रयोग होता था। अल्मोड़ा जनपद में उत्तम प्रकार के पटाल मिलते हैं। अल्मोड़ा के राई, चैनापानी, पिलोन क्षेत्र एवं देहरादून के टौंस घाटी के कुमा बुरेला क्षेत्र में सीसा खनिज मिलता है। पिथौरागढ़ के रालम, चंडाक व भैंसवाल क्षेत्र सीसा उत्पाद के लिए प्रसिद्ध है। उत्तराखंड में जिरोली गाँव के समीप फलमती पहाड़ी और बागेश्वर के थैलीपाटन क्षेत्र में तांबा भंडार की खोज की गई है। पौड़ी के धनपुर डोबरी क्षेत्र में तांबा एवं जस्ता पाया जाता है। चमोली के मोहन मोहनखाल, पोखरी और नागनाथ क्षेत्र में तांबा खनिज मिलता है। नैनीताल की काला ढूँगी एवं रामगढ़ क्षेत्र में लोहा धा, लोहा धातु के अयस्क, हेमेटाइट और मैग्नेटाइट पाए जाते हैं। देहरादून के धपीला क्षेत्र एवं पौड़ी की खरारी घाटी में जिप्सम की मात्रा पाई जाती है। कंधेरा पौड़ी में एस्बेस्टास खनिज पाया जाता है। इस धातु का प्रयोग तापरोधी वस्तुओं को बनाने में किया जाता है। एब्स्टे एस्बेस्टास खनिज पौड़ी अल्मोड़ा में भी पाया जाता है। बैराइट्स खनिज देहरादून जनपद में पाया जाता है। चमोली एकमात्र जनपद जहाँ टिन धातु पाई जाती है। टिहरी के रजगोवा क्षेत्र में एवं देहरादून में भी फास्फोराइट्स खनिज मिलता है। सेलखड़ी खनिज देहरादून, टिहरी एवं पौड़ी जनपद में मिलता है। रॉक फॉस्फेट खनिज देहरादून, टिहरी एवं नैनीताल में मिलता है। मसूरी के कियारकुली एवं महागांव क्षेत्र में खड़िया प्रचुर मात्रा में मिलती है। टाल्क खनिज, सोप स्टोन का प्रयोग सौंदर्य प्रसाधन एवं साबुन बनाने में किया जाता है। कार्बन का अपरूप ग्रेफाइट का प्रयोग स्नेहक के रूप में होता है। इसमें आप कुछ मुख्य मुख्य चीज़ें को मैं पुनः दोहरा देता हूँ, जैसे कि देहरादून, पिथौरागढ़ और टिहरी। इसको आप डीपीटी शॉर्ट फॉर्म से भी याद रख सकते हैं। इसमें डोलोमाइट खनिज सर्वाधिक मिलता है। और एक चांदी था जो कि अल्मोड़ा में मिलता है सर्वाधिक, यूरेनियम टिहरी में। और मुख्य यही थे। अब हम फिर से एक बार जानते हैं राज्य में प्रमुख खनिज संसाधनों के बारे में। खनिज चूना पत्थर देहरादून, पिथौरागढ़, टिहरी, चमोली आदि में मिलता है। चांदी सिर्फ अल्मोड़ा में मिलता है। संगमरमर देहरादून, नैनीताल और टिहरी आदि क्षेत्रों में मिलता है। मैग्नेसाइट चमोली, बागेश्वर, पिथौरागढ़ में मिलता है। टिन चमोली में मिलता है। सोप स्टोन या टॉक टाल्क अल्मोड़ा, बागेश्वर, पिथौरागढ़, चमोली आदि जिलों में मिलता है। ग्रेफाइट अल्मोड़ा, पौड़ी, नैनीताल में मिलता है। लोहा नैनीताल, चमोली, पौड़ी, टिहरी आदि में मिलता है।
आ, कुछ ऐसी ही एक अन्य जानकारी क्या आप जानते हैं के तहत मैं आपको बताना चाहूँगा। रावण की तपस्थली बैरास कुंड चमोली ज़िले में स्थित है। चमोली उर्गम घाटी में वंशी नारायण का प्राचीन मंदिर है, जिसकी, जिसके कपाट रक्षाबंधन के दिन सिर्फ़ एक दिन के लिए खुलते हैं। रूफ हार्वेस्टिंग का संबंध बरसाती पानी संचय से है। ताऊजी जलाशय देहरादून में गजेंद्र दत्त नैथानी के नाम पर है। इसे सूर्याधार बैराज भी कहा जाता है। उत्तराखंड की पहली महिला लोको पायलट अंजनी शाह पौड़ी गढ़वाल बनी। पटवारी प्रशिक्षण संस्थान अल्मोड़ा में स्थित है। अंगाली मठ टिहरी में स्थित है। झाली माली देवी की पूजा पद्धति पांडुलिपि की खोज यशवंत सिंह कटोच ने की थी। अर्जुनेश्वर मंदिर पिथौरागढ़ में शिव को समर्पित है। विडम्ब समिति का संबंध कुली बेगार से है। मूर्तिहीन मंदिरों का समूह वैतर वैतरणी कुंड गोपेश्वर में स्थित है। भक्त दर्शन का वास्तविक नाम राजदर्शन है। दीपक परियोजना सड़क निर्माण से संबंधित है। सिंगोरी मिठाई के लिए पुरानी टिहरी प्रसिद्ध है। सेल्फ चिकित्सा का प्राचीन नाम कतार है। और जन कलात उत्तरकाशी ज़िले में स्थित है। इस प्रकार उत्तराखंड खनिज से संबंधित हमारे पास इतना ही था, इतने ही है। यह छोटा अध्याय है। बाकी फिर मिलते हैं दोस्तों किसी नए चैप्टर के साथ, नई सूचनाओं के साथ। बने रहिए। आपको थोड़ा तो लाभ ज़रूर मिलेगा इन सब चीज़ों से पेपरों में। तो सब्सक्राइब करें दोस्तों। धन्यवाद।